वेल्कम टू माई चैनल फैमली फूड शो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन धाबा स्टाइल आपको अच्छा लगे तो घर पे बनाए ट्राइ करें और ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें बनाने के लिए हमें चाहिए चिकन साड़े साथ सो ग्राम प्यास चे साथ उसके साथ तीन कटीवी छोटी मिर्च अध्रक लैसून का पेस्ट तेमाटर तीन पीस इसके पेस्ट इसके बाद हमें चाहिए गर्म मसाला में दो छोटी इलाजी दो बड़ी लैची लॉंग तीन पीस तेज पात तीन पीस तेज डाल चीनी और लाल खड़ी मिर्च डो पीस इसके बाद मुझे चाहिए सुखे मसाले में नमक हल्दी चिकन मसाला जीरा धनिया काली मिर्च और लाल मिर्च सबसे पहले हम इसको मेरिनेट करेंगे और इसको मेरिनेट करने के लिए हम चीकन में डालेंगे नमक 3 चोटे चेवल स्पून लमक इसके साथ हम दालेंगे लाल मिर्च तीन टेबल स्पूम हल्दी छोटे तीन टेबल स्पूम एक यह दो टेबल स्पूम इसके बाद हम डालेंगे चीकन मसाला जीरा दो टेबल स्पूम काली मिर्च एक टेबल स्पूम इसके बाद हम डालेंगे इसमें जिंजर गार्लिक के पेस्ट जीरा दो टेबल स्पूम इसके बाद हम इसको मिक्स कर देंगे इस तरह से हम इसको अच्छे से हाथों से मैरीनेट कर लेंगे इस तरह से मैरीनेट करके हम इसको इसको आधे बनाना सुरू करते हैं सबसे पहले हम फ्लेम पे आग पे पैन को रख देते हैं ताकि वह थोड़ा गरम हो जाएं पिर मैं इसमें सारे गरम मसाले तेजपात दाल चीनी लाल मिर्च जीरा खाड़ा जीरा लाओं दाल चीनी दाल चीनी को थोड़ा सा ओपन कर लेगा अब देंगे दो पीस बड़ी रहाची इनको डाल खेल का सब पूल लेगे इसमें डालूंगे थोड़ा सा बटर लेम को कम कर लेना अब मैं इसमें डालूंगी रिफाइंटर लगवां हाफ कप लेम को तेज कर देना अब हम इसमें डालेंगे कटिवी प्याज और हारी वेच इसको अच्छी से मिस्कर लेना तोरा दर गिले छोड़ देना जब तक यह ब्रॉण ने हो तोरा दर गिले छोड़ देना जब तक यह ब्रॉण ने हो अब मेरे प्यार लाइक प्रॉण हो गए है अब मैं इसमें डालूंगी जिंजर गार्लिक पेस्ट दो चमच अब मैं इसमें डालूंगी टमाटा यह मैंने टमाटा पीस के रखा है वो इसमें डाल देम झाल देम वो तक यहाँा सबस्ता मैंने तक यह जराइक झाल देमाटा लाइक भीस प्रॉण प्रॉण अब इसमें डालेंगे सुखे मसाले इसमें डालना है हल्दी आधा जमच लाइमेश बोडर आधा जमच धन्या आधा जमच जीरा आधा जमच और चिकन मसाला एक जमच थोड़े और भी डाल सेश्चे में इसमें टेस्ट के लिए अबस्कों हम पुले है अबस्कों हम पुले है अब हम इसमें डालेंगे पीसे रे गरम मसाले यह मैंने गरम मसाले पीस लिए यह एक चमच एक चमच इसमें डाब देगा इस तरसे सुफ बलाव इसको तब तक हम भूलेंगे जब तक यह साइड से तेल ना छुड़े अब हम इसमें एड़ करेंगे अधा चमच नमक इसको मिक्स कर लेंगे अब मेरा मसाला रेडी हो गया अब मैं इसमें चिकन अड़ करूँ अब मेरा चिकन चला विए विसको मिक्स कर लेंगे एंजिखेंगा नियुआ से किरी ओंडेंगा, एंजिए और ट्रॉटिए और टॉटेंगा, टॉटेंगा, टॉटेंगा थ्यारति कईडा। चिकेन इसमें डागके हम 10-15 मिनिट तक इसे भूलेंगे इसी तरह से हम इसको अब मेरा चिकन बिल्कुल भूना चुका है अब मैं इसमें एड़ करूंगी दो कप पानी अब मैं इसमें एड़ करूंगी दो कप पानी पानी डल लिया अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब मैं इसको अब मैं आब इसको अच्छे से मिक्स कर दो कर लेंगे अब इसको कवर कर देंगे कवर करके लेम कम कर देंगे मेडियम फ्लम में इसको पंदर मिनिट तक छोड़ देना है बीच बीच में आप इसको एक दो बार चेक कर सकते हैं अब मेरा चेकन हो गया है इसको हम खोल के देख लेता है कर दो अब मेरा चेकन है अब आपके कर दो हमादे देखिया है इसको हम आपके अब मेरा चाहँ दो उसके अब कर दो है यह मेरा चिकन गल चुका है यह मेरा चिकन गल चुका है अब हम फ्लैम आफ कर देंगे और अब हम इसकी गार्नेशिंग करेंगे अब हम इसको अपने बॉल में निकाल लेगे यह मैंने चिकन अपना प्लेट में निकाल लिया अब मैं इसकी गार्नेशिंग करूंगी इसकी गार्नेशिंग हम करेंगे धनिया के पत्ती से अब यह हो गए हमारी गर्नेशिंग यह तयार है पॉफिक चिकन यह हमारा तयार हो गया धाबा इस्टैली चिकन आप इसी घर में एक बार ट्राइ करें बनाए और इसको टेस्ट करें अगर आपको पसंद आया तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और कमेंट करें थैंक यू